जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Pakistan के औकात के बारे में बताऊंगा और ये औकात किस तरीके से पाकिस्तानी नेवी के जहाजों के मूवमेंट को रोक रहा है और किस तरीके से पूरा दुनिया द्वारा Pakistan को नीचा दिखाया गया है उसके बारे में भी है। दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे भारत द्वारा बड़े बड़े नेवल एक्सरसाइजेस किया जा रहा है और इस नेवल एक्सरसाइजेस में पार्टिसिपेट करने के लिए पूरा दुनिया अपने जहाजों को भारत में भेज रहा है, वहीं पे दूसरे तरफ Pakistan भी इस प्रयास में था कि अपने दो जहाजों को दूसरे देशों के पोर्ट विजिट में भेजे, पर सभी देशों के तरफ से फिलहाल ये विजिट को रद्द कर दिया गया है और Pakistan के जहाजों के उनके देश में आने से मना कर दिया गया है और इसे चलते हुए Pakistan को अपना पूरा का पूरा प्लान को ही रद्द करना पड़ा। दोस्तों, पाकिस्तानी नेवी के एक डेली रूटीन के तहत एक नया प्लान बनाया गया था जिसके तहत Pakistan अपने guided missile frigate PNS Saif और Chinese build replenishment ship PNS Nasr को डिप्लॉय करना चाहता था, जबकि इन जहाजों को कई सारे देशों के पोर्ट विजिट में भी जाना था, जिनमें से सबसे पहला पोर्ट विजिट था Vietnam के Nha Trang, फिर चाइना के Guangzhou, फिर Philippines के Manila और फिर Brunei के Muara में जाना था। पर दोस्तों, ये चारों देशों के द्वारा ही मई महीने में Pakistan के जहाज को उनके देश आने से मना कर दिया गया और फिर अब एक नया प्लान के तहत Pakistan इन जहाजों को मलेशिया के Lumut और इंडोनेशिया के Belawan में भेजना चाहता था, पर उन देशों के तरफ से भी Chinese जहाजों के उनके देश आने से रोक लगा दिया गया है। कुल मिला के बीते कुछ महीनों के अंदर महामारी के कारण से Pakistan को छह छह अलग अलग देशों के द्वारा उसका औकात दिखाया गया, जबकि दूसरे तरफ भारत के जो मलाबार एक्सरसाइज है उसमें दुनिया के चार सबसे बड़े देश ऑस्ट्रेलिया, Japan और अमेरिका के साथ भारत एक साथ पार्टिसिपेट किए। इसके अलावा फ्रांस का नेवी और Russia के नेवी के साथ भी भारत के एक्सरसाइज हुआ, जबकि भारत के जहाज मलाक्का स्ट्रेट में भी कई सारे देशों के साथ नेवल एक्सरसाइजेस कर रहा है। दोस्तों, दूसरे तरफ Pakistan को Oman के द्वारा भी चेतावनी देते हुए बताया गया है कि Pakistan के जहाज उनके पोर्ट में सिर्फ लॉजिस्टिक के लिए आ सकता है और किसी भी जहाज के अधिकारी को पोर्ट में उतरने का अनुमति नहीं है। इवन Oman द्वारा तो Pakistan के अंदर diplomatic visits में भी रोक लगाया हुआ है ताकि Pakistan जिस तरीके से महामारी को नेग्लेक्ट कर रहा है उसे Oman को कोई असर ना पड़े। जबकि आप सब लोगों को पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के न्यूजीलैंड के यात्रा के बारे में तो पता ही होगा किस तरीके से Pakistan द्वारा अपने टीम को नेगेटिव बताते हुए न्यूजीलैंड की यात्रा में भेजा गया था, जबकि न्यूजीलैंड एक ऐसा देश था जो पूरा पूरी इस महामारी से फ्री था और Pakistan के क्रिकेट टीम पहुंचने के बाद कई सारे पाकिस्तानी खिलाड़ियों को पॉजिटिव पाया गया। इससे न्यूजीलैंड भी काफी ज्यादा खफा है, जबकि इन क्रिकेट टीम के अधिकारियों को जब अलग रहने के लिए न्यूजीलैंड द्वारा बताया गया तो वो भी न्यूजीलैंड के हिदायत को नहीं मान रहे थे, जो एक तरीके से न्यूजीलैंड को भी इस तरीके के भयंकर महामारी के खतरे में लपेट सकता था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।